होमवर्क कर लो।
नहीं, मैं नहीं करूँगा।
होमवर्क क्यों नहीं करना?
क्योंकि खाली पेट अपने दिमाग की बत्ती नहीं जलती।
हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? क्या आप कभी Hangry हुए हैं? Hangry ये क्या होता है? हाय गाइस, मैं हूं डॉक्टर Betina Chandolia और आज हम बात करने वाले हैं Hangry के बारे में। Hangry बना है दो वर्ड से, Hunger प्लस Angry, जिसका मतलब है जब आपको भूख लगती है तब आपको गुस्सा आता है। क्या आपके साथ होता है ऐसा कभी? वेल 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 मेरे साथ तो बहुत ज़्यादा होता है। You know, कभी कभी ऐसा होता था ऑफिस में कि लंच टाइम होने वाला होता था और बॉस आके बोलते थे चलो मीटिंग कर लेते हैं, और फिर आपको याद आता है ओ my God, अगर ये मीटिंग अब स्टार्ट हुई तो अगले तीन चार घंटे के लिए खाना भूल जाओ। वेल, अगर आपके साथ भी ऐसा होता हो तो I don't know अगर आपको ये सेम फीलिंग आती है कि नहीं कि you know ऐसी जब कोई मीटिंग होती है तो आधा ध्यान तो खाने के सपनों में ही चला जाता है कि ये मीटिंग जब ख़त्म होगी तो मैं क्या खाने वाली हूँ, एंड उस मीटिंग में थोड़ा फोकस भी कम हो जाता है। um, जब हमें भूख लगती है और हम कोई काम कर रहे होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा इरिटेटेड फील करते हैं, बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं, गुस्सा आने लगता है, um, हमारी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी पे इफेक्ट पड़ता है। I am not saying कि सारे लोग ऐसे होते हैं, because I have seen people you know जो जिनको याद ही नहीं रहता कि खाना खाना भी है, उनको खाना खाना तब याद आता है जब उनको चक्कर आने लगते हैं और लगता है ओ my God मुझे चक्कर क्यों आ रहे हैं, शायद मैंने खाना नहीं खाया होगा। So there are all kinds of people, but हम आज बात कर रहे हैं उन लोगों की जिनको खाना नहीं खाने पे गुस्सा आता है। वेल, इसका बहुत ही सिंपल सा रीज़न है। जब आप खाना नहीं खाते हो तो आपकी बॉडी में ग्लूकोज लेवल कम हो जाता है। जैसे ही ग्लूकोज लेवल कम होता है तो हमारी बॉडी स्ट्रेस में आने लगती है और वो रिलीज करती है स्ट्रेस हार्मोन कॉर्टिसोल, और उसकी वजह से हम जाने लगते हैं पैनिक मोड में, हम इरिटेटेड फील करते हैं, हम फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं, हमें गुस्सा आने लगता है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करें? वेल, अगर आप ऐसे सिचुएशन में हैं कि आपको भूख लग रही है और आप खाना खाने नहीं जा पा रहे हैं या खाना अवेलेबल नहीं है, तो मेक श्योर कि आप अपने पास कुछ ना कुछ खाने वाली चीज़ें रखें, सिंपल बिस्किट, स्नैक्स, और अगर आप डाइट करें तो भुने हुए चने इज़ द बेस्ट. बट अगर आपको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो प्लीज़ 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 कभी भी जंक फूड पे जंप ना करें। Choose healthy, make healthy choices. आखिर आपको अपना ध्यान खुद ही रखना है। टेक केयर ऑफ सेल्फ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें। और आप ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं जब आप Hangry होते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अपना ख्याल रखें, खुद से प्यार करना ना भूलें। Till next time, take care, bye bye.